नमस्कार दोस्तों, मैं सुरभि राजवी आपका स्वागत करती हूँ 90.8 JUFM पर, जहाँ आज हम बात करेंगे फाइनेंस विषय के बारे में। फाइनेंस यानी कि वित्त एक ऐसा विषय है जो हमारे और हमारे देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे अंजलि राठौड़ मैडम से, जो कि एमपी के रहने वाले हैं। वर्तमान में अंजलि राठौड़ मैडम एक मल्टीनेशनल कंपनी में फाइनेंस एनालिस्ट के रूप में कार्यरत हैं। इससे पहले भी वे कई निजी संस्थाओं में काम कर चुके हैं। तो आइए बात करते हैं अंजलि राठौड़ मैडम से और जानते हैं इस विषय से जुड़ी और जानकारियाँ। मैडम, आपका स्वागत है 90.8 JUFM पर।
नमस्ते आप सभी को, मुझे 90.8 JUFM पर आमंत्रित करने के लिए।
मैडम, सबसे पहले तो आप अपने और अपने करियर के बारे में हमें बताएँ।
मैं एमपी के एक छोटे से शहर से बिलोंग करती हूँ जो बैतूल है। मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ तो बचपन से ही मेरे कई सारे सपने रहे हैं। अगर मैं अपनी एकेडमी के बारे में बताऊँ तो मैंने ग्रेजुएशन में बीकॉम किया है with tax and post graduation मैंने एमबीए किया है इन फाइनेंस और भी कई सारी चीज़ें हैं, सर्टिफिकेट्स हैं जो मैंने फाइनेंस में हासिल करे हैं।
मैडम, वर्तमान में आप एक फाइनेंस एनालिस्ट के रूप में काम करते हैं। इससे पहले भी आप कई निजी संस्थाओं में फाइनेंस क्षेत्र से जुड़े रहे हैं। तो आपका जो फाइनेंस के प्रति लगाव है, आपकी जो रुचि है फाइनेंस को लेके, तो वो कैसे बढ़ी?
इसके बारे में मैं यह कहना चाहूँगी कि मैं मतलब मैं मेरे अगर अपने परिवार के बारे में बताऊँ तो मेरे पिता एक दुकानदार है और उनका खेती बाड़ी और कई काफ़ी सारा बिजनेस रहता है और नानी की फैमिली ने हमेशा ट्रांसपोर्टेशन के बिजनेस में आगे बढ़ा है। तो मैं बचपन से बिजनेस का उतार चढ़ाव और बहुत सारी बिजनेस में कैसे सारे का क्या काम कैसे करते हैं सब देखते रही हूँ। और मेरे पापा ने भी कई सारी चीज़ों के लिए मतलब बैंक में ट्रांजैक्शन कैसे होते हैं, क्या होते हैं, पैसे कैसे जमा करते हैं, कैसे निकालते हैं, ये सब चीज़ें सीखूँ तो इसके लिए मेरे को कई बार आगे बढ़ के आके मौका दिया और आके भेजा कि ये तू ही क्या था, जैसे दुकान का जो लेन देन है, पैसे जमा करना, तो ये सब चीज़ें मैं बचपन से देखते आ रही हूँ। तो ये सब कहीं ना कहीं देखा जाए तो फाइनेंस से ही रिलेटेड है। अगर अब मैं फाइनेंस की बात करूँ वित्त विषय, तो वित्त एक ऐसा विषय है, एक्चुअली ये अपने आप में बहुत बड़ा मीनिंग रखता है। ये एक बहुत बड़ी नॉलेजेबल इंडस्ट्री है। बिजनेस का पूरा नॉलेज अगर देखा जाए तो फाइनेंस से आता है। जो इंसान को फाइनेंस एनालिटिक्स अच्छे से समझ में आता है वो अपने बिजनेस को बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ा सकता है ना ही सिर्फ़ बिज़नेस को, बाकी कई सारी चीज़ों में भी बहुत फाइनेंशियल डिसीज़न मेकिंग कर सकता है और अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से जी सकता है, अपनी स्टैंडर्ड ऑफ़ लिविंग बहुत अच्छा इम्प्रूव कर सकता है। तो इसकी रुचि मुझे हाँ जैसे कि मैंने बताया कि मैंने अपने परिवार में और कई सारी जगह पे देखा है तो उसी से आई है। मेरे परिवार में मेरे भाई बहनों का परिवार था, जॉइंट फैमिली थी, तो उसमें सबने मैथमेटिक्स सब्जेक्ट्स ही ले रखा था या बायोलॉजिकल सब्जेक्ट ले रहे थे। तो मुझे ये लगता था कि मुझे मैथमेटिक्स से ज़्यादा मेरा कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग है, तो इसके लिए मुझे मैथमेटिक्स तो लेना था, पर मुझे फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था, तो मैंने कॉमर्स सब्जेक्ट चूज़ करा। उसके बाद मुझे फाइनेंस के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने को मिला कॉमर्स के अंतर्गत, जिसमें मैंने सारी डिटेल फाइनेंस से रिलेटेड पढ़ी। फाइनेंस क्या होता है, कैसा कैलकुलेशन होता है, बैंक्स का क्या क्या लेन देन होता है, क्या क्या चीज़ें हमारी इंडस्ट्री में बहुत सारी जो लेन देन की बातें होती है, बिजनेस से रिलेटेड ले लो या मार्केट से रिलेटेड ले लो, एग्रीकल्चर की फील्ड से रिलेटेड ले लो या हमारे खान पीन और दूसरे गुड्स और सर्विसेज से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सब के बारे में पता चलती चली गई। जब मैंने ग्रेजुएशन बी कॉम से किया तो मुझे उसके बारे में और पढ़ने का मौका मिला और बिज़नेस को जानने के मौके मिले और काफ़ी सारी चीज़ों को जानने के लिए बारे में मिला। MBA master in business administration होता है जिसमें कई सारी फील्ड से हम कर सकते हैं, पर मैंने फाइनेंस इसी के लिए चूज़ किया था क्योंकि मुझे एज इन मैं चार्टेड अकाउंटेंट का भी कोर्स कर रही थी तो उसका काफ़ी नॉलेज था। तो पर मुझे वो फील्ड सही नहीं लगी क्योंकि मुझे आगे जाके एक बिज़नेस एंटरप्रेन्योर बनना था। उसके लिए मैंने जॉब करना और आगे अपना बिज़नेस खोलने का ही सपना देखा है, तो इसके लिए मैंने फाइनेंस के बारे में और जानकारी हासिल करके जॉब प्रेफर करी प्राइवेट सेक्टर में। तो यही सब चीज़ें रही है रुचि के लिए फाइनेंस इंडस्ट्री में आगे बढ़ने के लिए।
मैम, आज की ज़िंदगी में फाइनेंस क्या रोल प्ले करता है? किसी भी इंसान जो डायरेक्टली फाइनेंस से नहीं जुड़ा है तो उसके लिए भी क्या ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है?
देखा जाए तो हर चीज़ इम्प्लीमेंट होती है हमारी डेली लाइफ में, जैसे मैथमेटिक्स भी कई सारी जगह इम्प्लीमेंट होता है हमारी लाइफ साइकिल में, वैसे ही फाइनेंस भी कई सारी जगह इम्प्लीमेंट होता है। अगर आप दुकान पे कुछ सामान लेने गए तो वहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हो तो इसका यही मतलब नहीं कि आप वहाँ पर अपना मैथ्स यूज़ कर रहे हो, बट वहाँ एक दुकानदार के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, अगर उसका नज़रिए से सारी चीज़ें देखो तो वो अपना धंधा कर रहा है, उस हिसाब से आपको ये लगेगा कि वो फाइनेंस एनालिटिकल होकर फाइनेंशियली टर्म्स के अकॉर्डिंग सोच रहा है। तो ना ही सिर्फ मैथ्स इम्प्लीमेंट होता है हमारी लाइफ साइकिल में, फाइनेंस भी कई सारी जगह कई अलग अलग जगह पे यूज़ होता है।
अगर जैसे मैं बताऊँ कि आज के दौर पर फाइनेंस सबसे बड़ा ऐसी इंडस्ट्री है जो सिर्फ़ पैसा जो इतना एक वैल्यूएबल चीज़ है हमारी, बिना पैसों के आज आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो फाइनेंस उसी से उसी से कनेक्टेड है, उसका बोल सकते हो होल सोल है, सब चीज़ उसी से कनेक्टेड है फाइनेंस की पैसे से रिलेटेड। तो अगर पैसा किसी भी इंसान को सेव करना है, जो आज की बहुत ज़रूरतमंद चीज़ है, जैसे महँगाई दर इतना आज बढ़ता जा रहा है तो हर इंसान पैसा कमाने से ज़्यादा पैसा जोड़ने का भी सोचता है। तो पैसा को सेव करना और कहाँ कितना इन्वेस्ट करना और कहाँ कितना अपना घर का खर्चा करना और कितनी कमाई हो रही हो, उस हिसाब से सोचने के लिए फाइनेंस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अगर कोई एक नौकरी करने वाला इंसान भी है और अगर वो महीने की ती, तीस हज़ार तनख्वाह कमा रहा है तो आजकल लोगों के पास बहुत सारी कई सारी चीज़ें होती है। कई सारे लोग कार लेते हैं घर बनाते हैं कई सारी ई एम आईज़ रहती है वो उनको पे करनी रहती है और घर का खर्चा देना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें होती है इंश्योरेंस देना पड़ता है किराना लाना पड़ता है बच्चों की फ़ीस तो ये सब निकालने के बाद जो उनके पास कई बार बचता है, कई बार नहीं बचता है, कई बार वो खुद कर्जे में भी रह जाते हैं कि कम पड़ जाता है तो कर्जा लेना पड़ता है इधर उधर से। तो इन्हीं सब का कैलकुलेशन और इन्हीं सब की जो डिसीज़न मेकिंग और प्लानिंग होती है वो एक फाइनेंशियल इंसान अच्छे से कर पाता है। अगर उसको नॉलेज है फाइनेंस का तो वो बहुत अच्छे से अपनी प्लानिंग और स्ट्रेटजीज बना पाएगा, जिसकी वजह से वो अपना जॉब के साथ फैमिली को भी हैंडल कर पाएगा और अपनी लाइफ भी अच्छे से जी पाएगा और उसके लिए काफ़ी सेविंग्स कर पाएगा। पैसे को सेव करना बहुत अच्छी बात है। आजकल के यंगस्टर्स भी कई जगह यही सोचते हैं कि हम कैसा पैसा बचाएँ या क्या डबल डबल चीज़ें करें या दुगनी चीज़ें करें। हमारा कहाँ वक्त ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज्ड हो कि हम पैसे को निवेश कर सके कहीं अलग अलग पॉलिसीज़ में या उससे कई सारी दूसरी जगह से पैसा कमा पाए, ज़्यादा सोर्स ऑफ़ इनकम हो पाए। क्योंकि आज की महँगाई में हर चीज़ आप एफर्ट नहीं कर सकते। आजकल जिस तरीके से सारे ब्रांड्स और जिस तरीके से टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ रही है, जिस तरीके से डेवलपमेंट इतनी तेज़ी से चल रहा है, हर छोटे से बड़ा इंसान यही सोचता है कि उसके पास पैसा हो, पर उसको कैसे कमाना चाहिए, कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, कैसे बचाना चाहिए, ये सब चीज़ें फाइनेंस में इंक्लूडेड होती है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में।
मैम, आप एक मल्टीनेशनल कंपनी के अंदर अभी काम कर रहे हैं और इससे पहले भी आपने निजी संस्थाओं में काम किया है और आपने एक चीज़ बोली थी कि आपका जो बैकग्राउंड है मतलब फैमिली बैकग्राउंड जो है वो बिज़नेस ओरिएंटेड है। आपने भी अभी बोला कि आप भी एक बिज़नेस करना चाहते हैं, लेकिन बिज़नेस के लिए आपने प्राइवेट सेक्टर को ही क्यों चुना? क्यों आपने इस गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ़ मूव नहीं किया? क्या फाइनेंस के लिए प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है बजाय कि गवर्नमेंट सेक्टर के?
हाँ ये आपने सही बोला कि मैं खुद भी अपनी जॉब के साथ बिज़नेस करने का सोच रही थी क्योंकि बिज़नेस की कैपिटल या इतनी इजीली रेज नहीं होती है। तो मेरा भी यही सोच थी कि मैं जॉब करके कई सारे इन्वेस्टमेंट करूँ और उसमें अपना पैसा कमाऊँ और कैपिटल रेज करूँ अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाने के लिए आगे कोई भी बिज़नेस खोलने के लिए वो मुझे फंडिंग मिल सके वहाँ से। रही बात प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर की, मेरे अकॉर्डिंग मुझे नहीं लगता कि हमें इन, इन दोनों सेक्टर को कंपेयर करना चाहिए। ये दोनों सेक्टर अपने अपनी जगह पे बहुत महत्वपूर्ण है और ये बहुत बड़े स्तंभ है, मज़बूत स्तंभ है हमारे देश की प्रगति की और उन्नति की ओर। तो आज ना ही सिर्फ़ उन्नति की ओर, आजकल की कई सारे युवा पीढ़ी के लिए भी ये काफ़ी बहुत ही इम्पोर्टेंट है अगर ये दोनों मिलकर काम करें तो। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर काफ़ी अलग है। ये बोल सकते हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर के कई सारी चीज़ों की बुरे परिणाम की वजह से प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा आज फैला हुआ है और लोग उन भी प्राइवेट सेक्टर की तरफ़ ज़्यादा आकर्षित होते जा रहे हैं और गवर्नमेंट सेक्टर कम होता जा रहा है। सब कुछ आजकल प्राइवेटाइजेशन ज़्यादा हो रही है। बट उनको अगर अच्छे से लोगों का सपोर्ट मिले, सरकार को भी और सरकार भी अच्छी अच्छी पॉलिसीज़ लाए तो गवर्नमेंट सेक्टर भी बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकता है और दोनों एक साथ काफ़ी अच्छा काम भी कर सकते हैं देश की उन्नति के लिए। तो इसी के लिए और मेरा ऐसा कोई पर्टिकुलर विजन नहीं था कि मुझे सिर्फ़ प्राइवेट सेक्टर में ही जाना था। ये उस समय का बस एक सोच थी कि अगर सरकारी, क्योंकि मैंने कई सारी जगह देखा है कि माता पिता अपने बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए और अच्छा ज़िंदगी और अच्छा भविष्य दिलाने के लिए बोलते हैं कि सरकारी एग्ज़ाम की तैयारी करें, सरकारी परीक्षाओं की तैयारी करें और अच्छे अच्छे रिजल्ट्स लाएँ और सरकारी परीक्षाओं के फॉर्म्स भरें। उसकी वजह से कई सारी चीज़ें हो जाती है कि कंपटीशन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आजकल हर चीज़ में कंपटीशन है, कोई बात नहीं है, अच्छी बात है कि कंपटीशन होना चाहिए, बट सरकार गवर्नमेंट सेक्टर में हज़ार पोस्ट निकलती है पर फॉर्म भरे जाते हैं लाखों। वो सिर्फ़ इसी के लिए होता है क्योंकि सबसे ज़्यादा उसमें लोगों का भी लालच रहता है कि क्योंकि गवर्नमेंट की कई सारी ऐसी बेनिफिट्स है जो आपको अगर एक सरकारी नौकरी मिल जाएगी तो कई सारी बेनिफिट्स उसके मिल जाएँगे जो हमें प्राइवेट में नहीं मिल सकते। जैसे सरकार रेंट या बोल सकते हो कई सारे बिल्स, कई सारे चीज़ें माफ़ कर देती है। रेलवे में आने जाने का एक जगह से दूसरी जाने के टिकट्स फ्री रहती है। कई सारी चीज़ें उनको फ्री पड़ती है और या तो वो कम चार्जेस लगते हैं, जिसकी वजह से उनकी सैलरी काफ़ी बच जाती है, तनख्वाह काफ़ी बच जाती है।
और तो और सरकारी स्कूल्स में भी सरकारी कर्मचारियों के बच्चों को इजीली लिया जाता है, उनकी फ़ीस कम लगती है तो ये भी कई सारे बेनिफिट्स हैं। तो इन सब की चीज़ों की वजह से आजकल गवर्नमेंट सेक्टर को एक कमाई का ज़रिया ज़्यादा देखा जाता है, बजाय में अच्छा काम करके अपना अच्छा इनपुट डालकर और उसका रिज़ल्ट देने के। अगर वहीं अगर इंसान ये सोचे कि हम अच्छा काम करें अच्छा परफॉर्मेंस दे या अच्छा जिस काम के लिए कार्य के लिए हमें रखा है, जितनी हमें तनख्वाह मिलती है, ना ही सिर्फ़ उसके बेनिफिट्स ले और ना उतना ही जोश और इनपुट डाले तो हम उतना ही रिज़ल्ट सरकार को भी दे पाएँगे। क्योंकि अगर आप देखा जाए तो गवर्नमेंट सेक्टर भी अपना जो जितनी भी एसोसिएशन है या जितनी भी अलग अलग संस्था है वो चलाने के लिए उनको फंडिंग चाहिए रहती है और वो फंडिंग वो पूरा कहीं ना कहीं वर्ल्ड बैंक से या दूसरे एसोसिएशन से लोन के थ्रू, कर्ज के थ्रू लेते हैं, जो उन्हें कहीं आगे जाके भरना भी होता है। तो उनको पर उन, उतना रिज़ल्ट नहीं भर, मिल पा रहा है, उतना आउटपुट नहीं मिल पा रहा है, उनको इन रिटर्न इतने पैसे नहीं मिल पा रहे उनकी संस्थाओं से, जिसकी वजह से वो कर्ज में और डूबते चले जा रहे हैं। और देखा जाए तो इस तरीके से कर्ज और बढ़ता चला जा रहा है हमारे देश में, अगर हम दूसरे कंट्रीज़ से भी लेते हैं तो। वहीं प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट कंपनीज़ कई सारा काम कर देती है और उनको कर्ज इतना लेना नहीं पड़ता, क्योंकि प्राइवेट में ये रहता है कि आप कोई भी कंट्री से कर्ज नहीं ले सकते या आपको पर्टिकुलरली बैंक से लेना रहता है। तो हर इंसान उस देश के बैंक के कर्ज के आगे ही फंसा रहता है। तो अगर आपके पास आइडिया अच्छे हैं, अगर आपकी सोच अच्छी है, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो कई सारे बिज़नेस के तरीके से बिज़नेस टाइकून्स भी हमारे देश में बहुत हैं। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री के बात करें तो अंबानी हो गए, अडानी हो गए, इन लोगों ने भी मतलब लोन तो लिया होगा बट कई सारी चीज़ें अपने देश से ही लोन लेकर ही आगे बढ़े हैं और अपना बिज़नेस को इतने आगे तक बढ़ाया है और इतने देश को इतने आगे तक है, देश में इतनी उन्नति लाई है, प्रगति लाई है। तो इसी के लिए बहुत सारी चीज़ें अगर उस सारे क्राइटेरियाज को देखा जाए, सरकार की पॉलिसीज़ भी कहीं ना कहीं नीचे रह, रह सकती है, पर कहीं ना कहीं लोगों का भी सपोर्ट सरकार को इतना मिला नहीं है, क्योंकि हमेशा लोगों ने उसको एक कमाई का सोर्स ज़्यादा देखा है, भले अपना इनपुट डालने से ज़्यादा। क्योंकि आजकल भी हम देखते हैं लोगों ने गवर्नमेंट सेक्टर को एक कमाई का और आराम का ज़रिया ज़्यादा बना दिया है, इनपुट डालने से ज़्यादा उसको एक कंफर्टेबल जोन ज़्यादा बना दिया है, ये बोल सकते हैं। तो उसी के लिए मुझे नहीं लगता कि सिर्फ प्राइवेट सेक्टर चूज़ करना बेटर होगा या गवर्नमेंट सेक्टर चूज़ करना बेटर हो। ये सबकी सोच और सबकी खुली सोच और एक दूसरे की मदद और आगे बढ़ने के जोश की वजह से हम दोनों सेक्टर को अच्छे से आगे बढ़ा सकते हैं और देश को अच्छे से प्रगति की ओर ले जा सकते हैं।
वहीं अगर प्राइवेट की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो कई सारी चीज़ें प्राइवेट सेक्टर में भी बहुत ओपन है, आप बोल बोल सकते हो बहुत अच्छी है, जो मुझे आकर्षित करी थी कि मैं प्राइवेट सेक्टर को चूज़ करूँ, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में साढ़े तीन साल के अराउंड काम किया है तो मैंने देखा है कि वहाँ पे आपको कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं डाल रहा है, वहाँ मतलब कोई इतना आपको प्रेशराइज नहीं करता है। नो डाउट गवर्नमेंट में भी इतना नहीं होता, पर समय के साथ आपको वहाँ पे प्रेशर आता ही है, कहीं ना कहीं आपको हर काम की एक लिमिट होती है तो वो करना पड़ता है। प्राइवेट में भी करना पड़ता है, पर अगर आप अपने सूझबूझ से अच्छे से उसे कर रहे हैं वक्त के साथ तो वो आप उसको उसको बहुत जल्दी अचीव कर लेते हो, ऐसा रहता है। पर अगर वहीं गवर्नमेंट में देखा जाए तो आपके सीनियर्स के अगर आपको इतना सपोर्ट नहीं है, आप उसको आलसी के तौर पे ले रहे हो और सब काम छोड़ रहे हो कि हम आखिरी में निपटा लेंगे, तो वो एक प्रेशर बन जाता है लास्ट में जाते जाते। वहीं प्राइवेट में टाइमली टाइमली वो हो जाता है। और देखा जाए तो प्राइवेट में एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट रहता है, यहाँ पे किसी को किसी से सर मैम ऐसा कुछ नहीं, सब एक बराबर इक्वालिटी के तौर पे देखे जाते हैं। गवर्नमेंट में भी ये सब चीज़ें होती है, पर वहाँ पे सर मैम और कई सारे सीनियर लोग भी हम एक्सपीरियंस ज़्यादा हो जाते हैं तो उसकी वजह से हमको ज़्यादा पता है, इस चीज़ का एक दबाव बना रहता है। पर प्राइवेट में ऐसा कोई दबाव नहीं रहता है, वहाँ के सीनियर लोग भी फ्रेशर्स हैं, उनसे काफ़ी सारी चीज़ें अगर उनको आती है तो उससे सीखने की कोशिश करते हैं, उन्हें नीचा दिखाने की कोई कोशिश नहीं किया जाता है। तो ऐसी ही है। और रही बात अगर पॉलिसीज़ की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर में भी गवर्नमेंट सेक्टर जैसी कई सारी, जैसे पीएफ हो गया, इंश्योरेंस हो गया, रेंट हो गया, ये सब चीज़ों की और बेनिफिट्स मिलते हैं। बस ये है कि वो सबकी क्राइटेरियाज अलग अलग है, उसमें ज़्यादा थोड़ा सैलरी का कट ऑफ ज़्यादा हो जाता है। वहाँ जैसे गवर्नमेंट में उस सब चीज़ का अलग अलग होता है, सैलरी में से नहीं कटता, बट प्राइवेट में ज़्यादा ये सब सैलरी में से ही कट जाता है, तो थोड़ी सैलरी पे असर ज़्यादा पड़ जाता है। तो इसी के लिए लोग गवर्नमेंट को ज़्यादा चूज़ करते हैं, पर ऐसा नहीं है। अगर आप देखे जाओ तो प्राइवेट भी आपको उतना बेनिफिट्स दे सकता है। थोड़े टाइम के बाद एक ग्रेटिट्यूड भी एक ऐसी चीज़ है, अगर एक कंपनी में आप पाँच से ज़्यादा साल काम करते हो तो एक अच्छा अमाउंट आप ग्रेटिट्यूड का भी उठा सकते हो, जो ऐसी पॉलिसी गवर्नमेंट में नहीं है। तो दोनों सेक्टर अपनी अपनी जगह सही है, पर प्राइवेट सेक्टर के साथ गवर्नमेंट अगर मिलके काम करे तो वो भी आ, कोई बुरी चीज़ नहीं है। हम दोनों सेक्टर को बरोबर तरीके से देख के और आगे बढ़ सकते हैं।
मैडम, आप एक फाइनेंस एनालिस्ट के रूप में भी काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं एक बिजनेस एंटरप्रेन्योर बनूं, तो बिज़नेस के अंदर फाइनेंस एनालिस्ट कैसे आपके लिए हेल्पफुल रहेगा? आपका जो अभी का जो अनुभव है वो कैसे हेल्पफुल रहेगा?
देखिए, फाइनेंस एक बिज़नेस का ही पार्ट है। अगर जैसे आपको फाइनेंस आ गया तो आप बिज़नेस का बहुत आगे बढ़ा सकते हो, उसका अनुभव अच्छे से कर सकते हो। अगर आपको फाइनेंस का नॉलेज है तो अपने बिज़नेस को बहुत अच्छे लेवल तक ले जा सकते हो। पर मैं ये भी नहीं बोलूँगी कि सिर्फ एक फाइनेंस से आप बिज़नेस को बहुत अच्छे लेवल तक ले जा सकते हो। बिज़नेस में कई सारी चीज़ें और भी पार्ट होती है। फाइनेंस एक उसका सिर्फ एक हिस्सा है। जैसे दूसरे हिस्से मार्केटिंग, सेल्स और काफ़ी दूसरी चीज़ें भी होती है। कस्टमर का नॉलेज होना कि कस्टमर को किस तरह की क्या चीज़ें पसंद आती है, तो काफ़ी सारी चीज़ें होती है बिज़नेस में। और रही बात मेरी कि मैंने अपना फाइनेंस एनालिस्ट क्यों चूज़ किया एज एन जॉब, आगे जाके जो मुझे बिज़नेस एंटरप्रेन्योर ही बनना है तो बिज़नेस एंटरप्रेन्योर एक वो होती है कि या तो वो किसी कंपनी के सीईओ बन सके या एक कंपनी को शुरू से लेवल से बहुत आगे तक बढ़ा सके, उसकी बहुत डेवलपमेंट और ग्रोथ में का बहुत बड़ा पार्ट हो और वो अपने प्रमोशन से और आगे बढ़ते बढ़ते सीईओ लेवल तक जाकर उसकी करता धरता नियुक्त होकर उस कंपनी को बहुत आगे तक ले जाए, वो खुद का बिजनेस बना ले। एक ये ऑप्शन हो सकता है। या तो बिजनेस एंटरप्रेन्योर अपना खुद का बिजनेस खोल के उस आ, उस तरीके से उसको आगे तक बढ़ा सकती है। मैंने शुरू से फाइनेंस में इंटरेस्ट लिया है, मेरी बहुत रुचि रही है। तो फाइनेंस में कई सारी चीज़ें होती है, जैसे एक स्टॉक मार्केट भी इसका एक फील्ड है, पर स्टॉक मार्केट में कई सारी चीज़ें होती है जहाँ कंपनी अपने शेयर वैल्यू लगाती है। हर कंपनी का एक पर्टिकुलर शेयर की प्राइजेस लगती है और उस पर इंसान खरीदता बेचता है और उसमें कई सारे निवेश करता रहते हैं जो जिसमें पैसा लगाते हैं, निवेश करते हैं और उससे अच्छी कमाई भी करते हैं। पर ये बहुत ही अनरियलिस्टिक चीज़ें हैं, ये एकदम कंसिस्टेंट लेवल पे नहीं चलती क्योंकि उसका कोई भी भरोसा नहीं रहता है कब मार्केट डूब जाए कब मार्केट बढ़ जाए। और उसका नॉलेज भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, उसका नॉलेज के लिए भी बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारा एक्सपीरियंस, अनुभव बोल सकते हो करना पड़ता है हर चीज़ में। मेरा बिजनेस एनालिस्ट होना ये एक सी का एक पार्ट होता है जहाँ पे आप पूरा एक फाइनेंशियल अकाउंटिंग वो हैंडल करते हो। कॉमर्स में हम वही पढ़ते हैं कि अकाउंट्स कैसे आप पूरा लेन देन बिजनेस का या बाज़ार का पूरा सीखते हो, कैसे लेन देन संभालते हो, कैसे लेन देन करते हो। हर एक एक रुपए का आपको पूरा हिसाब किताब मिलना चाहिए। जैसे आपने सुना होगा फाइनेंस का सबसे बड़ा रोल प्ले करता है अकाउंट का नॉलेज, अकाउंटिंग नॉलेज आपको होना चाहिए। उसमें कई सारे स्टेटमेंट और ट्रांजैक्शंस होते हैं, कई सारे स्टेटमेंट्स होते हैं जिसे हम यूज़ करते हैं, जैसे लाभ या मुनाफा कितना कमाई होती है बिजनेस में वो सब देखा जाता है, तो बैलेंस शीट बनाई जाती है। कितने आपके पास एसेट्स है, कितनी आपके पास लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी बोले तो कितना आपके ऊपर एक ऑब्लिगेशन है आपके ऊपर कर्ज है और या दूसरी दूसरी चीज़ों के अकॉर्डिंग आपके ऊपर ज़्यादा लाइबिलिटीज़ बनी हुई है और उसके कंपैरिजन में आपके पास कितना प्रॉपर्टी बेस्ड है या कितना फ़िज़िकल एसेट्स है। तो वो सब भी निकाला जाता है और उसी के अकॉर्डिंग आपका बिज़नेस आगे बढ़ता जाता है फाइनेंशियली टर्म्स के अकॉर्डिंग। तो ये बिज़नेस का एक बहुत ही सोल्ड फ़ील्ड है, इसी के लिए इसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसका नॉलेज लेने के लिए और इसको बहुत अंदर तक और समझने के लिए ही मैंने फाइनेंस को इतना पढ़ा, लिखा और उसके कोर्सेज करे हैं, उसके सर्टिफिकेट्स लिए और उसमें ही जॉब आगे करी है कि मुझे अकाउंटिंग का और सारी चीज़ों का अच्छे से अच्छा नॉलेज हो। ना ही सिर्फ़ अकाउंटिंग का, आजकल की जो टेक्नोलॉजी हो रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ती जा रही है, एआई में सारी चीज़ें ऑटोमेटिक हो रही है, सब सारी चीज़ें बहुत जल्दी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। कई हद तक हमें खुद को भी लगता है ये जो टेक्नोलॉजी जिस तरीके से आगे बढ़ रही है वो कई सारे लोगों की नौकरी तक मतलब हटा देगी, नौकरी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, सब कुछ मशीनों से ही हो जाएगा। ना ही सिर्फ़ गुड्स के पर्पज़ से आप देख सकते हो जो आपकी नेसेसिटी के गुड्स है, वहीं आप सेवाओं की तरफ़ से भी देख सकते हो। सर्विसेज में भी कई सारी चीज़ें हो रही है। रोबोटिक इंडस्ट्री में ही देख लो तो कई सारे रोबोट्स ऐसे बन चुके हैं कि लोगों के काम कम हो चुके हैं। कई सारी मशीन्स ऐसी बन चुकी है कि लोगों के काम बहुत कम हो चुके हैं। तो इस चीज़ के लिए आगे जाके सब कोई, हर कोई इंसान सिर्फ़ पैसा कमाने का अगर सोर्स देखेगा तो बिज़नेस ही बचेगा। अगर जॉब सबकी धीरे धीरे मशीनें और ये टेक्नोलॉजी कवर अप कर लेंगी तो। एज एन डेवलप्ड सिटी या डेवलप्ड कंट्री अगर आप बात करो तो आ, आपने कई सारी फॉरेन कंट्रीज़ में भी देखा ही होगा कि वहाँ पर उनको काम कम करना पड़ता है। वहाँ पे वो लोग काम कम करते हैं, तीन चार घंटे में उनका काम हो जाता है और बाकी के टाइम वो पढ़ाई भी करते हैं और वो पढ़ाई की फ़ीस वो बच्चे अपने सैलरी मिलती है उसी से पूरे करते हैं। तो ये जो एक इन्वायरमेंट है ये बहुत जल्द इंडिया में भी आ सकता है, क्योंकि अब इंडिया एक डेवलप्ड कंट्री बहुत जल्द बन सकता है जिस तेज़ी से वो डेवलप्ड हो रहा है। मेरा फाइनेंस का समझना और फाइनेंस को पूरी अच्छे से पढ़ना लिखना और नौकरी करना का यही मकसद था कि मैं बिज़नेस को जब भी कोई किसी भी चीज़ के लिए बिज़नेस खोलूँ तो उसका पूरा फाइनेंस मैं अपने खुद से हैंडल करूँ। कल को अगर मुझे कुछ भी घाटा हुआ तो मैं किसी किसी कंप्लेन ना करूँ कि आपकी तरफ़ से हो गया, क्योंकि वो मुझे आना चाहिए सब कुछ करते हुए। एक बार को मैं मार्केटिंग टीम रख सकती हूँ अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए। सेल्स टीम रख सकती हूँ अच्छे अच्छे लेवल पे प्रमोट करके आगे बढ़ाने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करने के लिए, मार्केटिंग करने के लिए।
बट फाइनेंशियल टीम भी हर जगह रखी जाती है। नो डाउट अगर काम आगे बढ़ा, मेरी कंपनी आगे बढ़ गई तो मुझे भी रखनी पड़ेगी, पर कभी भी कोई अगर इशू होता है या एरर आता है या कुछ भी कहीं हम फंसते हैं तो सबसे जो बेसिक फ़ंक्शन होना चाहिए मतलब फाइनेंस का आपको नॉलेज होना चाहिए तो वो मुझे एटलीस्ट रहेगा कि मैं अपनी प्रॉब्लम से बाहर आ सकूँ। तो इसी के लिए ये मुझे लगता था कि ये फ़ील्ड बहुत अच्छी है और मेरे इंटरेस्ट की है, जिसमें मेरी रुचि है तो इसी के लिए मैंने फाइनेंस को इतना पढ़ा और इसमें ही जॉब कर कर आगे बढ़ने की कोशिश करी और आगे बढ़ती चली गई और इसी के लिए मुझे आगे भी इसी में अपना भविष्य नज़र आता है।
मैडम, आपने जैसे कि बताया कि कई सारे देश ऐसे हैं जहाँ पे बच्चे कमाई भी कर रहे हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं और अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को इम्प्रूव कर रहे हैं। तो हमारे देश के अंदर भी अगर ऐसा होता है, जो कि अब होने लगा है थोड़ा थोड़ा तो ऐसे में प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा बन जाता है बच्चे के ऊपर। तो आप क्या टिप्स देना चाहते हैं कि उस प्रेशर को एक तरफ़ करते हुए वो अपनी कमाई भी करें और अपना जो है खर्चा खुद उठाए?
इस चीज़ के लिए मैं अपना खुद का एक उदाहरण देना चाहूँगी। जब मैं एक स्टूडेंट थी, मेरे लिए भी जैसे मैंने बताया कि मैं एक मध्यम फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मिडिल क्लास, तो कई सारी चीज़ें नहीं होती एक बच्चे के लिए कि वो अपने पढ़ाई करते करते कई सारे सपनों के लिए या कई सारे बिज़नेस खोलना, जो भी करना है, आगे जाके उसको जो भी बनना है उसके लिए फंडिंग इकट्ठे कर पाए। तो इस समय मैंने जब कॉमर्स सब्जेक्ट लिया था और फाइनेंस में जब मैंने आगे बीकॉम और एमबीए में पढ़ा था तो मुझे बहुत अच्छी चीज़ पता चली थी। एक सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होता है जिसे हम एसआईपी बोलते हैं और आजकल बहुत सारे युवा लोग उसे यूज़ करते हैं। ना ही सिर्फ़ युवा, बड़े बुज़ुर्ग लोग भी कई सारे इन्वेस्टमेंट के लिए, निवेशों के लिए उसे यूज़ करते हैं अलग अलग कंपनी से देखते हुए। तो ये ना ही सिर्फ़ एक प्राइवेट एसोसिएशन या चलाती है, कई सारी प्राइवेट बैंक भी ऑफ़र करती है, सरकारी बैंक भी ऑफ़र करती है उसमें पैसा डालने के लिए। ये ऐसा रहता है कि आप इसको 500 से चालू कर सकते हो और हर महीने आप उसमें 500 500 रुपये निवेश कर सकते हो और आगे जाके कुछ पीरियड होता है या जैसे कि तीन साल तक आप उसको निकाल नहीं सकते, निकाल भी सकते हो जब ज़रूरत पड़े तो, पर अगर ना ही निकालो तो बेहतर है। तो तीन या चार साल के लिए लेते हो तो एक बहुत अच्छा अमाउंट इसमें मिल जाता है। अगर जैसे आपने फुट पढ़ा होगा या सुना होगा कि हमारे ना दो तरीके के इंटरेस्ट होते हैं, एक सिंपल इंटरेस्ट और एक कंपाउंड इंटरेस्ट। तो जो एसआईपी का इन्वेस्टमेंट प्लान है उसमें जो कैलकुलेशन बैठता है वो इम्प्लीमेंट होता है कंपाउंड इंटरेस्ट से। जो हर बार आप उस पर पाँच सौ पाँच सौ इन्वेस्ट करते जाओगे उस पर ब्याज पे ब्याज कंपनी आपको देती चली जाती है और ऐसे ही आपका पैसा बढ़ता चला जाता है। तो ये एक बहुत अच्छा निवेश करने के लिए रास्ता है बच्चों के लिए, जो मैं खुद भी कॉलेज में बहुत लेट पता चला था, तो मैं जब इसे यूज़ करने लगी थी, जिसकी वजह से मैं दो तीन साल बाद मेरे खर्चों से अलग एक बहुत अच्छा अमाउंट सेव हो गया था, जो जब मेरे को ज़रूरत पड़ी थी तो उससे मैं यूज़ कर पाई थी।
तो ये तो एक निवेश की बात हो गई। वैसे ही कई सारी दूसरी पॉलिसीज़ भी है कि एफडी पे भी इंटरेस्ट मिलता है, एफडी के आरडी भी कर सकते हो, उस पर भी इंटरेस्ट मिलता है। आजकल हर युवा, हर बच्चे का खाता बैंक में खुला हुआ है तो कई सारे तरीकों से वो अपना पैसा निवेश कर सकते हैं और उससे इंटरेस्ट कमा सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं। और दूसरी चीज़ अगर देखी जाए तो पढ़ाई के साथ साथ नौकरी या इंडिया में इतनी जल्दी भी नहीं हासिल हो पाएगा क्योंकि एक बहुत डिफ़िकल्ट रास्ता है। अगर यहाँ की, क्योंकि इंडिया की सोच, लोगों की सोच भारत देश की बहुत अलग है। सबका अलग अलग तरीका होता है सोचने का तो वो कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ते पढ़ते नौकरी करना एक थोड़ा अलग चीज़ हो जाता है की बात हो जाती है कि बेटा हम हैं यहाँ पे, क्योंकि आपने देखा होगा कि बड़े बुज़ुर्गों की कमाई है तो बच्चे खुद ही नहीं सोचते कि हम आगे अब बस पढ़ाई कर ले, वही हमारे लिए बहुत बेहतर है।
डिपेंडेंसी की टाइप।
कुछ लोग तो पढ़ना भी इसके लिए छोड़ देते हैं क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों का पैसा है, हमारी जायदाद है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा शुरू से इंडिया के कंट्री में देखी जाइए, यहाँ के कल्चर में है कि हमारे पास पैसा इतना है तो हमको कोई ज़रूरत नहीं है। भले वो इंसान पढ़ने में बहुत अच्छा हो तो एक एक ये बोल सकते हो कि ये बहुत कंफर्ट जोन होता है तो ये चीज़ बहुत देखी जाती है तो इतने इजीली भी ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता है। पर कई सारी मिडिल क्लास या पुअर फैमिली के बच्चे जो अपनी फाइनेंशियल कंडीशन से इतने उभर नहीं पाते तो उस चीज़ के लिए ये सब चीज़ें वो लोग बहुत सोचते हैं, उनके लिए उन पे ये बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है। तो ये सब चीज़ें निवेश करने के लिए तो ये जैसे मैंने आपको रास्ते बताए वो कर सकते हैं, पर कई बार उनके पास भी इतना पॉकेट मनी हर इंसान को नहीं मिलता है या इतना पैसा हर इंसान के पास नहीं रहता कि खातों में हो तो हम निवेश कर दें, यहाँ निवेश कर दें। तो बहुत सारे लोग हमारे भी देश में मैंने देखा है कि पढ़ाई के साथ साथ बच्चे दिन में पढ़ाई कर रहे हैं, रात में छोटी छोटी नौकरियाँ कर रहे हैं, होटल में काम कर रहे हैं। कई सारे लोग आजकल स्ट्रीट फ़ूड बहुत खाते हैं तो अपनी छोटी छोटी दुकानें लगाते हैं खाने पीने की बहुत सारी, उससे कमाई कर रहे हैं। आजकल कई सारे अपना खुद का व्यवसाय खोलने लग गए हैं, कई सारे बैग्स या ऑनलाइन शॉपिंग या उसमें अपना खुद का बिज़नेस आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोगों को निराशा भी हासिल होती है कि वो नहीं सक्सेस कर पाते बहुत जल्दी, बट उसके लिए कई सारी चीज़ें सरकार ने भी सपोर्ट करी है। जैसे आपने सुना होगा एमएसएमई, जहाँ एक सरकारी संस्था है जहाँ अगर आप अपना अच्छा प्लान बताओ, अगर आपके पास बिजनेस आइडिया है तो वो आपको फंडिंग कहाँ से ले, लोन कहाँ से ले, सरकारी संस्थाओं से कम ब्याज दर पे आपको लोन हासिल करा देती है। कई सारी चीज़ें बहुत इजी करा देती है कि आपको मिल पाए। वैसे ही मुद्रा लोन सुना होगा, सरकारी लोन है जो वो बहुत इजीली मिल जाता है। कई सारी जॉइंट अकाउंट में भी एक लोन चलता है या कई सारे जॉइंट अकाउंट की भी फंडिंग्स होती है जिसमें आपको इजीली लोन और इजीली पैसा मिल जाता है, जिससे आप पैसा अपना बिजनेस आगे बढ़ा सकते हो।
बट अगर कुछ बच्चे जो पढ़ते पढ़ते कमाई का ज़रिया सोचना चाहते हैं और फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं तो उनके लिए तो निवेश ही करना मेरे अकॉर्डिंग सही रहता है। या तो वो अपने ऐसे छोटा मोटा बिजनेस या जो भी सोशल वर्क है या सोशल वर्क के थ्रू भी इतनी कमाई नहीं हो पा रही तो छोटा मोटा काम करते करते अपना कमाई का ज़रिया आगे बढ़ा सकते हैं। पर अगर आपको निवेश करना है तो निवेश का एक अच्छा ज़रिया है, क्योंकि वो आपको फाइनेंस से बहुत का नॉलेज मिल जाता है। कई सारे लोगों को फाइनेंस का इतना नॉलेज भी नहीं रहता है, तो अगर अगर आपको उसका नॉलेज नहीं भी है तो पैसा एक बहुत वैल्यूएबल चीज़ है। अगर आप उसको इतना, इसका सिंपल एक प्रिंसिपल होता है, जितना आपकी कमाई होती है ना उसके कम से कम आप 20 से 30 प्रतिशत आपको उसको को बचाना आना चाहिए, उसको खर्च ना करना आना चाहिए। मतलब उसको आप बचा सको 30-40 प्रतिशत, और उसका जो बचा हुआ 60 प्रतिशत है वो आप उसको भले खर्च कर दो जहाँ आपको यूटिलाइज्ड हो रहा है, तो वो बच और वो बचा आप निकाल नहीं सकते, ऐसा आपको उसको बचाना पड़ता है। या तो उसको आप कहीं निवेश कर दो, जैसे मैंने बताया एस I P हो गया, दूसरे दूसरे प्लान्स और पॉलिसीज हो गया उसके अंतर्गत। तो ये एक बहुत अच्छा प्रिंसिपल है। एक अगर कोई कॉमन मैन भी है ना, तो वो अगर कोई नौकरी करने वाला इंसान है तो वो जितना अगर कमाएगा तो उसका कम से कम थर्टी टू फोर्टी परसेंट निवेश करने के लिए या सेव करने का सोचेगा, बचाने का सोचेगा, और बचे उसके साठ या सत्तर प्रतिशत वो सोचेगा कि इतनी ही मेरी तनख्वाह है और इत, इतने में मेरे को मेरा घर खर्च चलाना है, इस बच्चों की फीस भरनी है और अपना खर्चा महीने का निकालना है और ये सब करना है। तो ये एक बहुत अच्छा सोर्स है। अगर इसी प्रिंसिपल पे सब चलते हैं तो बहुत सारा इन्वेस्टमेंट पैसा इकट्ठा कर पाते हैं, जिससे आगे जाके उन्हीं को उनके बिजनेस के लिए, उनके प्रॉपर्टी लेने के लिए बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है और बहुत ज़्यादा अप्रोच मिलता है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी और रास्ते भी उसके लिए उन लोगों के लिए खुल जाते हैं। तो अगर बच्चे जो अभी से अपनी स्थिति अच्छी करनी चाहते हैं, जैसे आपने बोला कि प्रेशर हटाना चाहते हैं पढ़ते पढ़ते, तो वो इतनी जल्दी तो नहीं, पर हाँ ये है कि थोड़ा थोड़ा वो बचाना सीखे, कैसे निवेश करना सीखे, ये सब अभी से अपनी दिनचर्या में लाना सीखे तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। जैसे कि नानी भी आपने देखा होगा बचपन में दस पंद्रह रुपए देते थे, तो बहुत सारे बच्चे हैं जो पूरा पैसे खर्च करके नहीं आते थे खाने पीने में, कई सारे लोग उसमें से भी पैसा बचा लेते थे, वो आगे जाके उन्हें को काम आना है। तो ये एक पैसा और कुछ नहीं, उस पर आपकी ज़िंदगी तो टिकी है, ये ज़रूर सही है, पर एक तरीके से आपकी नेसेसिटी है, वो लेन देन चलता ही रहेगा, पैसे का फ्लो जो है वो ऑटोमेटिक चलता रहेगा, आप उसको कहीं से भी रोक नहीं सकते हो। आपकी सेविंग भी अगर आप कर रहे हो तो कभी ना कभी वो आपको आगे जाके काम आएगी, तो वो वापस फ्लो ऑफ मनी में आएगी नहीं यूज। तो इसी के लिए अगर आप जितना अच्छा निवेश करना सीख सको, जितनी जल्दी जितनी अर्ली इस लाइफ में सीखो, तो उतना आपके लिए अच्छा होता है कि उतना आप सेव कर पाओगे, उतना आप इन्वेस्ट कर पाओगे और उतना ही रिटर्न आपको आगे आपकी फ्यूचर में मिल पाएगा, जो आपको यूटिलाइज हो पाएगा और आगे बढ़ पाएगा और आपको अच्छे स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ या सक्सेस दिला सकता है आपकी ज़िंदगी के लिए।
धन्यवाद मैडम आपका कि आप हमारे साथ जुड़े और आपने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमें शेयर करी।